हेलो काईज, वेलकम डूट रेकिया स्ट रिडिव चनल और गैस क्यों नेक एपिसोड नमबर वन जिरो एटम आप सभी का स्वागत है गैस मैंने कल कमेडी पोस्ट करा तो और आप लोगों को दमागे दार कोशन पुछने को बुला था अब मैंसे बहुत सारे लोगों ने गरमा गरम कोशन पुछे तो लाइन से सारे सवालों के जवाब देने वालों बिलकुल दिल से ओनिस्टी के साथ में तो सी बात पर करते हैं एक वीडियो को लाइक की वीडियो का लेका टार्गेट रेक्टम दो हजार लेक्स का एक होप क्या हम पर आप कर दोगे तो गाइस चीन वीडियो स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब करें अगर आपने नए चैनल को सब्सक्राइब करें और आप पहली बार क्योंने वीडियो देख रहे हो तो वीडियो हो सकते हैं थोड़ी बड़ी हो जाए यहाँ जादा से जादा कोशन पिक करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर मैं सॉलफ करूँगा जबी क्योंने वीडियो में बनाने में मज़ा आता है तो कश्चन जादा रहेंगे तो वीडियो हो सकते हैं थोड़ी बड़ी है लेकिन कुछ न कुछ आप यहाँ पर सिख रहेंगा अगर आप स्टार्ट टो हैं यहाँ पर वीडियो देखते हो तो सबस्क्राइब कोशन हमारी लिस्ट में जो पुछते हुए गौरफ शर्मा कि बोलते हैं हलो सार आई होब यू आर फाइन में माई कोशन इस रेड्मी केट हटी कब लॉंच होगा और प्राइस पॉंट क्या रहने वाली इस रेड्मी केट हटी इंडिया में बताया जा रहा है जन्वरी के असपास आपको देखने को मिल सकता है और प्राइक्स पॉंट के बारे में बात करें तो चाइना में लॉंच होगा था 4G वाला विरियंट 16000 के असपास इंडिया में आप पकड़े के चल सकते हो 17000-18000 के अस हो मैं रहता हो यहाँ पर मुंबाई में वैसे आप कहा पर रहता हो मुझे बताना नीचे कमेंट्स में नेक्स कोशन यहाँ पर राज सिंहें इन्हें बहुत सारे कोशन बुच लिए तो जल्दी से सवालों के जवाब दे जाओ यह बुलते हैं which mobile is better within his price point okay Redmi Note 8 Pro versus Realme XT तो मैं जाना चाहूँगा Redmi Note 8 Pro के साथ में Note 8 Pro versus Realme X2 तो definitely Realme X2, X2 और Redmi K30 depend करता है मैंने comparison बनाया नहीं देखे हो चनल पर चेक आउट कर लेना आज आने दोसके बाद में मैं आप लोगो reply कर दूँगा next बुचरे Realme 5 Pro versus Z1 Pro मैं जाना चाहूँगा Z1 Pro के साथ में next बुचरे Huawei P30 Pro और Galaxy Note 10 Plus no doubt Note 10 Plus और यह बुचरे OnePlus 70 Pro और Huawei Mate 30 Pro तो मैं OnePlus के साथ में जाना चाहूँगा next question यहाँ पर शेक भाई बोलते है भाई Oppo K5 versus Realme X2 में से कौन सा बेटर है और इंडिया में कब आएगा Oppo K5 तो K5 और जो X2A आपको अल्मोस सिमिलर ही देखने को मिलता है भाई भाई स्मार्टफोने एक दुप परसंट चीज़े आपको थोड़ी बोच चेंज मिलेगी इंडिया में आ सकता है नेक्स उचन यहाँ पर पतेल हर्शल बोलते है मैंने वीवो Z1X लिया है कोई गलती तो नहीं कही सूपर अमुलेट सोनी 48 में पर्चेस करा है बहुत ही कमाल का फोन है मैंने खुद परसंटली अपने प्राइमरी यूज के लिए आपर पर्चेस करा ह स्मार्टफोन है सिर्फ स्क्री कार्ड का स्लॉट नहीं है अधरवाइस बहुत अच्छा है डिस्प्ले हो गया कैमरा हो गया और सारी चीज़े को मिला के और रॉंडर स्मार्टफोन है नेक्स मुशन पुछने मॉम्मद जायद बहुत है यह आपका बहुत बड़ा फैन हू और भाई प्लीज मैं यह कोशन पिक कर लेना मेरा नाम लीजिए ओके मॉम्मद जायद भाई यह बोलते है OLED वर्सेज S AMOLED विच इस बेटर डिस्प्ले तो इसका सब से पहले तो जवाब दे देता हूँ OLED AMOLED बिसिकली Super AMOLED वह सेम ही है Super AMOLED में आपको फाइदा यह रहता ह जो brightness level है वो आपको थोड़ी बढ़िया देखने को मिलती है वो जो color है वो आपको थोड़े बहुत आप बोल सकते हो close to reality मतब दोनों ही boosted color रहते है लेकिन close to reality slightly आपको जो एक color अच्छे दिखाता है Super AMOLED वह डिस्प्ले as compared to OLED technology के साथ में नेक्स यहां पर यह पूछ रहे हैं and when honor 9X will launch in India कोई बरोसानी में honor वाले लगता सोगा है पहले बता रहे है अक्टोबर में आएगा नवेंबर में आएगा December आ चुक है कोई भी news यहां पर निकलके नहीं आई है अब वेट ही कर सकते हैं उसके लावा हम कुछ कर नहीं सकते ह तो इतना लेट करोगे तो कोई फाइदा ही इंडिया में लाउंच बाई वो टाम पर और बढ़िया बढ़िया प्रोसेसर कैमरा और बैटरी वगर आ जाएगी तो honor 9X इतना लेट लाउंच करके मतलब भी नहीं बनता है अगर honor को seriously launch करना है तो अभी क्या भी है कि मतलब एक नेक्स कुस्टन याँ पर पुछते हैं बी रॉय यह बलते हैं रेड्मी केट हटी का इंडिया वरजिन में टिपल कार्ट स्लोट होगा यह नहीं और कब launch होगा इंडिया में तो रेड्मी केट हटी इंडिया में जैसे कि मैं आपको बताया है जनवरी के आसपास आपको दि चनल पर चेक आउड होगा इंडिया में जिसके आपको बताया है फरस्स फस् कॉटर तक क्या आपको जो है इंडिया में देखने को मिलेगा 2020 20 यह जनवरी फेवरेरी मार्च के बीच में आपको OPPO K5 इंडिया में देखने को मिल जाएगा नेक्स बुच रहे हैं आपर संदीव वैट्स यह बलते हैं हलो बाई रियल में X2 ले लू या K30 का वेट करना सही रहेगा यह कोशन बहुत सारे लोग बुच रहे तो already मैंने comparison वीडियो स्पेक्स वाइस बनाया था नहीं देखे हो तो चैनल पर चेक आउट कर लेना जबर्दस वीडियो है जाके आपको जो सारे confusion है वो दूर हो जाएंगे का K30 का वेट करे यह X2 को purchase करें तो ज़रूर से वो वीडियो जाँ पर जाके आप चेक आउट कर सकते हो नेक्स मुच्रे आयाज मुला यह बलते है थैंक्स भाई मेरा question पिक करने के लिए और यह बल रहे है भाई रियल में X2 में कौन सा OS आएगा और ColorOS 7 कभी तक आएगा रियल में X2 में आपको पाई आउट ओड़ बॉक्स मिलेगा और ColorOS 6 आउट ओड़ बॉक्स मिलेगा और ColorOS 7 का आपको 2020 के फास्ट कारडर में अपडेट देखने को मिलेगा और Android 10 का अपडेट भी आपको 2020 में ही देखने को मिलेगा अब फिलाल के लिए आपको दोनों ही color west as well as android version है आपको एक यहाँ पर पीछे ही देखने को मिलने वाला है आपको एक यहाँ पर पीछे ही देखने को मिलने वाला है आप कैसे हो मुझे बताना नीचे comments में और यह बोल रहे है I hope you are fine इंशालला और यह बोल रहे है भाई हमें Realme X2 लेना चाहिए या नहीं Realme X2 6128 की क्या price होगी तो जो Realme X2 6128 जो आप बोल रहे है तो मुझे नहीं लगता 6128 वाला variant इंडिया में आपको देखने को मिलेगा जहां तक मुझे लगता है 664 देखने को मिलेगा और फिर डारेकली आपको जो 8128 वाला variant देखने को मिल सकता है जो 8128 वाला variant इंडिया में आपको 20,000, 21,000 के असपास pricing देखने को मिलेगी नेक्स याबर पुछरे मासू महमद यह बलता है असलाम वालेकूँ वरा मतलब बरकातु भाई वालेकूँ असलाम और यह बल रहे है भाई क्या रियल में X2 Pro में UFS 2.1 वाला variant इंडिया में आएगा तो जैसा कि लीक सारे जिसके accordingly डेफिनिटले आपको देखने को मिलेगा और यह बल रहे है अगर आया है तो क्या उसमें टिपल कार्ट स्लोट होगा नहीं भाई उसमें भी SD कार्ट का स्लोट डिखने को नहीं मिलेगा और यह बल रहे है प्लीज बताना क्योंकि रियल में X2 Pro और X2 को लेके बहुत कंफ्यूज हूँ तो सीधी बात यहार अगर आपका बजट अच्छा खासा है मतब 26-27,000 तक ही भी अगर आपका बजट जा सकते है तो मैं आपका बलूँगा थोड़े पैसे मिला कि आप X2 Pro के साथ में चले जाओ अगर नहीं भी आता तो 30,000 वाला परचेस कर लेना और अगर आपका बजट है 18,000 से लेके 20,000 तक है ताब X2 को परचेस कर लो विसे यह दोनों का भी comparison वीडियो में ने पहले बनाया है तो नहीं देखे हो चैनल पर चेक आउट कर सकते हो नेक्स पुछरे के आपर हिर्देश राजपुड यह बते है भाई Realme X50 इंडिया में लाँच होगा या नहीं अगर हा तो स्प्रक्स क्या हो सकते है तो जहां तक है जो लीक्स है और जो confirm news है जो Realme X50 है वो आपका 5G स्मार्टफोन डएगा Snapdragon 765G के साथ में आएगा चाइना में लाँच होने वाला है बहुत ही चल्दी तो मुझे जाता क्या लगता है इंडिया में तो भी 5G को 2-3 साल बचे रह गए तो यहां पर X50 देखने को मुश्किल है में भी नाम चेंज करके 4G विरियन इंडिया में ला सकते है तो 765G मुझे नहीं लगता वो प्रोसेसर 5G वाला इंडिया में लाँच करेंगे में भी 730G या कोई Snapdragon का कोई 4G का नए चिफसेट आता है तो उसके साथ में यह लोग लाँच यहां पर कर सकते है तो जो चायना वाला वीरियंट है मुझे नहीं लगता है इंडिया में आपको देखने को मिलेगा स्पेशली 5G वाला वी उसकरता है वही बाकी सारों को भी मार्केट में सप्लाइ करता है लेकिन यहां पर ब्रैंड के उपर रहता है कि पोस्सेसिंग और ऑप्टिमाइजेशन पर यहां पर कैसा ध्यान देरे कोई ब्रैंड अगर आप देखोगे सॉफ्टर वगरा एपल को आप ले लो संसर आपक निकल के आ सकते हैं तो यहां पर बाकी के जो आप बोलर रहों ब्रैंड सो वो लोग धान नहीं देते हों इसलिए उनकी जो डिटेलिंग और बाकी की सारी पिच्चर बराबर नहीं आती है संसंग बाले पोस्सेसिंग में काफी द्धा धान यहां पर देते हैं नेक्स स्मार्टफोन बढ़िया लगते हैं तो नेक्स सुष्चन यहां पर पुछे तपस्वी भरधवाच यह बहुत सारी इन्हों ने क्वेशन पिचे चले लाइन तो सारे सवालों के जवाब देते हैं यह पुछने क्या वन प्लस एट लाइट वर्जन रियल्मी 730G साथ लॉं इस्तिमाल करते हैं तो कम से कम आपको 25,000 तक के प्राइस पॉंट पर रखके देने वाले हैं और नेक्स पुछ रहे हैं पर रियल्मी 730G लाँच होने के बाद रियल्मी X2 का प्राइस कितना ड्रॉप हो सकता है तो में भी अगर रियल्मी X2 जो इंडिया में आने वाला है अगर 8,000 में आ जाता है तो में भी जो XT का प्राइस पॉंट 1,000 से ड्रॉप हो सकता है उससे जदा ड्रॉप नहीं होने वाला है और नेक्स से पुछ रहे हैं आई नेवर प्ले गेम ऑन फोन माई प्रारिटी जा परफॉरमस मुल्टीमीडिया कंजम्चन अमोलेड 6GB और Realme XT 8GB तो मैं बलूँगा I'm 30S को यार आप ले सकते हो अगर Samsung fan हो तो otherwise मैं आपको recommend करूँगा कि XT का जो 8GB अला variant है उससे purchase कर लो वो जाधा value फर्मरी रहेगा और आपकी जो requirement को है जाधा यहाँ पर suit करेगा next question यहाँ पर आकाश पलनी बोलते है यह बोल रहे है which is the best color in Realme X2 in your opinion पल white, पल blue या avocado green color और यह बोल रहे है because I want to buy an X2 I am confused in 3 color तो basically यह पूछ रहे है humble request वगरा भाई यह humble request क्या है यह सीधा मैं आपको बता देता हूँ personally अगर blue और white में देखोगे तो मेरा personally favorite है pearl white और पल white और avocado green color जो image avocado green मैंने हाथ में लेके तो नहीं देखा हूँ लेकिन जो images में काफी जबर्दस लग रहे है यूटूब पर वीडियो से लगरा पर भी इतना बराबर से नहीं आया है तो मेरे हिसाब से जो है यह यह green color है वो काफी जबर्दस लग रहा है green color के साथ में आप यहां पर चाह सकते हो मैं रहे था तो definitely green color ही purchase करता था नेक्स मुछ रहे हैं पर केतन लाइफ गेमिंग यह बुले please pick my question last time नहीं किया था और यह बोल रहे कि मुझा आप को जानना है कि at the time same post अच्छा मतलब basically जानना ह कि मतलब जो major job offer होती है जो realme की तरफ से या Xiaomi की तरफ से same post रहेगी same जगा रहेगी same salary वगरा रहेगी तो मैं किसके साथ मैं मतलब यहां पर काम करूंगा तो यहार में जोनों ही अगर first of all मैं job नहीं करूंगा और अगर कर भी लेता हूँ तो मैं यहां पर realme में भी चलेगा शौमी में चलेगा दोने growing brands है और में भी अगर आप पुछोगा बाई एक ही बताओ तो मैं जाना चाहूँगा शौमी के साथ में क्यूंकि जो शौमी है मतलब 5 साल से मैं कुद परसनली शौमी का फैन हूँ और मैं MIUI मुझे अच्छा लगता है और शौमी वन फी टॉप स् लो नाकपूर यह बले प्लीज आंसर रियल्मी 5 प्रो 10,800 रुपे में ले लू क्या रेड्मी नोट 7 प्रो लू प्रारेटी जार पर्फॉर्मस कैमडरा और बैटरी लाइफ तो नोट 7 प्रो मतले रियल्मी 5 प्रो 10,800 रुपे में मिल रहा है डेफिनेटली जा सकता है वैल में नोटेट किया विवो यूट्वेंटी मैं आपके जगे रहता तो यूट्वेंटी लेता विकॉज मुझे परफॉर्मेंस अच्छी शी रहती 675 अच्छ है 665 के कमपार्जन में और नेक्स पुछ रहे हैं और सैमसंग वन यूई या ऑक्सीजन वेस्ट अफकोर्स करना पड़ता है तो मैं मुविंग मतलब ऑपजेक्ट जो भी रहता हो जल से जल खराब हुना मतलब हो भी सकता है उसमें डस भी आती है और मतलब सर्विस सेंटर में भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपको जो है से मैंने के अंदर या अंदर उसमें आ सकते हैं तो कुछ ना कुछ आपको वाटर ड्रॉप नॉच दे देते हैं या भी मोस्ली जो है आपको पंच होल वाले स्मार्टफोन ज्यादा दिखने को मिलेंगा इसका बेट वाटर ड्रॉप नॉच और पोपप सल्फी कैमरे के कंपार्जन में तो मुविंग आपजेक्ट कहीं न कही कितना भी आप अच्छा बना लो लेकिन कहीं न कहीं सा दिल में रहता है कहा रही है कुछ मटी चली गए अंदर यह खराब हो गया यह दब गया गिर गया बैट गया ऐसा कुछ बहुत सारी चीज़े रहती है इसलिए कंपनी थोड़ा थोड़ा दूर यहां पर भाग रही है नेक्स यहां पुछ रहे सेवन भाई सारे टेक यूटूबर मुबाल के इंबॉक्सिंग करने के बाद उस फोन का क्या करते है तो सबसे बहुत आपको बता दो एक वह यूटूबर है जिसको जो सारे अंबॉक्सिंग ब्रैंड करने को देते मतलब स्मार्ट फोन उनको नेक्स यहां मतलब फैमिली मेंबर में या कहीं रिलेटेव फ्रेंड सरकल में पुछता हो भई किसको फोन चीए तो अच्छा लगता है तो आपको मार से पहले-पहले इंडिया में देखने को मिल जाएगा नेक्स यहां पर पुछ रहें टेक होटेस यह बता है भाई Realme X के बाद बेजन लेस्क्रीन वाले फोन आएंगे Realme के तो Realme X last smartphone और Lota smartphone था Realme का bezel less screen के साथ में और जहां तक के Realme XT में भी आपको वो दिखने को नहीं मिला X2 में भी आपको water drop notch है X2 Pro जो के flagship है उसमें भी water drop notch है तो मुझे नहीं रखता Realme अब कोई भी है आपर आपके जब pop-up selfie camera के साथ में smartphone वगरा launch करेंगे last smartphone था और पहला smartphone मिझे लगता है Realme की तरफ से Realme XT था तो जो के आपको pop-up selfie camera और bezel less screen यहां पर provide करा रहता तो guys यह सारे question थे जो के आपने मुझे से पुछे थे I hope कि मैंने बराबर से reply कर दिया हूँ कोई question चूट गया है कोई question रह गया है कोई question अभी के अभी आपके mind मा है तो जुरूर नीचे बेज़े जखो के यहां पर comment section में पूछ सकते हो मैं सारे questions कर यहां पर reply करने की कोशिश करूँगा तो यह होब कमेंसे आपको वडियो पसंद आई होगी और गयसा अगर आपको वडियो पसंद आए लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता है अगले किसी वडियो में चब तक के लिए थैंक यू